नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों जैसा कि आप लोगों को बताए थे कि सभी एम्स में वैकेंसी आने वाली है और एक एक करके सभी एम्स में वैकेंसी आ भी रही है। तो इस बार जो वैकेंसी आई है दोस्तों वो एम्स नागपुर में आई है। तो जो दोस्त लोग इंटरेस्टेड हैं एम्स नागपुर में अप्लाई करने के लिए, आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखें। इसमें AAO का, Assistant का, एलडीसी का यानी कि जैसे का और स्टेनोग्राफर का ऐसा पोस्ट है जिसमें कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा जा रहा है। इसके अलावे जितने भी पोस्ट हैं उसमें कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है। ओके, तो आपको सब कुछ डिटेल्स में बताते हैं। यदि आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें, आप लोग अपने दोस्तों में भी शेयर करें और यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपको एग्जाम से संबंधित हंड्रेड परसेंट सही इन्फॉर्मेशन और कंप्यूटर का, हिंदी का, जीके जीएस का एक बेस्ट कंटेंट आपको हमेशा मिलता रहेगा। ओके, तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं कि किस किस पोस्ट के लिए ये वैकेंसी आई है। और आपको एक बात बता दें कि ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, यानी कि परमानेंट जॉब है। बहुत सारे दोस्त लोग कमेंट्स करते हैं कि कॉन्ट्रैक्चुअल है, क्या है, नहीं है, तो आपको बता दें कि ये परमानेंट जॉब है, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एम्स में जो वैकेंसी निकलती है उसमें सीटों की संख्या बहुत कम होती है, ज़्यादा नहीं होती है। लेकिन जिन दोस्तों का एक अच्छा खासा प्रिपरेशन रहता है उनको जॉब होने का चांस बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। ओके, तो यदि आपका प्रिपरेशन अच्छा है तो आप लोग इसका अप्लाई, जो भी इंपॉर्टेंट जानकारी है आइए आपको देते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं हम लोग कि किस किस पोस्ट के लिए वैकेंसी आई है। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि टोटल इसमें 23 टाइप्स के पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। और जैसा कि आपको बताए कि चार पांच ऐसा पोस्ट है जिसमें कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा जा रहा है। तो यदि आप लोग एक अच्छा खासा पोस्ट पे, ऑफिसर रैंक के पोस्ट पे अप्लाई करना चाहते हैं तो आप AAO का अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि Assistant एडमिनिस्ट्रेटिव OFFICER का। ये लेवल सेवन का पोस्ट है, यानी कि ग्रुप बी का पोस्ट है। इसमें टोटल दो वैकेंसी है और दोनों का दोनों यूआर कैटेगरी में है। तो आप किसी भी कैटेगरी से आते हैं आप इस यूआर में अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, और इसके बाद आप लोग एग्जीक्यूटिव Assistant के लिए अप्लाई कर सकते हैं जो कि लेवल सिक्स का पोस्ट है। ये भी ग्रुप बी में आता है, बहुत ही बेहतरीन पोस्ट है। इसमें टोटल तीन वैकेंसी यूआर के लिए है और एक वैकेंसी ओबीसी के लिए है, यानी कि टोटल इसमें चार वैकेंसी है। यदि आप लोग चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। ओके, और इसके बाद आप लोग देख लें, आपके पास यदि एक्सपीरियंस है स्टोर कीपर का, जूनियर इंजीनियर का, तो आप लोग ये सब भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यदि आप लाइब्रेरी साइंस से डिप्लोमा किए हुए हैं, आपके पास एक्सपीरियंस है, तो आप लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन Assistant के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों आइए आपको बताते हैं कि यदि आपको शॉर्ट हैंड आती है तो आप स्टेनोग्राफर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। स्टेनोग्राफर लेवल फोर का पोस्ट है और ये ग्रुप सी के अंतर्गत आता है। इसमें यूआर के लिए टोटल तीन पोस्ट है और एक पोस्ट ओबीसी के लिए है, यानी कि टोटल चार पोस्ट स्टेनोग्राफर के लिए निकाला गया है। तो जो दोस्त लोग एससी एसटी में आते हैं आप लोग भी अप्लाई कर सकते हैं।
इस यूआर के वैकेंसी में आप फाइट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, और इसके बाद देखें दोस्तों एलडीसी का यानी कि जैसे का, जिसको एम्स में जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव Assistant कहा जाता है, आप लोग इस पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। एलडीसी में टोटल 10 वैकेंसी है, इसमें से यूआर के लिए 6 है, ओबीसी के लिए 2 है, एससी के लिए 1 है और ईडब्ल्यूएस के लिए 1 वैकेंसी इसमें रिजर्व है। तो आप लोग देख लें, यदि आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो इसका अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावे भी बहुत तरह के पोस्ट हैं, जिस भी पोस्ट के लिए आपके पास इसेंशियल क्वालिफिकेशन है, एक्सपीरियंस है, आप इसका अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपको ये पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम से जुड़े, इसका लिंक कमेंट्स बॉक्स में दे देंगे। आप लोग डायरेक्ट टेलीग्राम से जुड़े, वहाँ पर इसका पीडीएफ दे देंगे, आप लोग अच्छे से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं और जो भी अपडेट आएगी आपको टेलीग्राम में इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो दोस्तों अब आइए आपको बता देते हैं इसके लिए इसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है और एज लिमिट क्या रखा गया है। तो दोस्तों आइए आपको एक एक करके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अच्छे से दिखाते हैं। सबसे पहले आपको डबल ए ओ का दिखाते हैं कि इसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है। उसके बाद आपको एक एक करके सभी पोस्ट का दिखाएंगे जो अभी आपको बताएं। दोस्तों आप लोग यहाँ पे देखें 5 नंबर पे Assistant Administrative Officer है, इसके लिए जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन रखा गया है वो ओनली ग्रेजुएशन रखा गया है। आप यदि ग्रेजुएट हैं तो इसका अप्लाई कर सकते हैं, आपके पास यदि डिजायरेबल नहीं भी है तब भी चलेगा, कोई इशू नहीं है। ओके, और इसके बाद देखें दोस्तों इसके लिए जो एज लिमिट रखा गया है वो 21 से 30 साल रखा गया है। ये यूआर के लिए है। आप यदि ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो आपको 3 साल का एज में छूट मिलेगा। आप यदि एससी एसटी कैटेगरी से आते हैं तो आपको 5 साल का एज में छूट मिलेगा। यानी कि आप यदि 33 साल के हैं और आप ओबीसी हैं तो भी आप इसका अप्लाई कर सकते हैं। आप यदि 35 साल के हैं और आप एससी एसटी कैटेगरी से आते हैं तब भी आप इसका अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, और अब देखें दोस्तों एग्जीक्यूटिव Assistant का, इसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो रखा गया है वो भी ओनली ग्रेजुएट रखा गया है और आपको कंप्यूटर की जानकारी होनी चाहिए और इसमें एज लिमिट 21 से 30 साल रखी गई है। ओके, और जैसा कि आपको बताया, आप यदि एस सी एस टी हैं तो आपको 5 साल का छूट मिलेगा, आप यदि ओबीसी हैं तो आपको 3 साल का एज में छूट मिलेगा। ओके, और दोस्तों अब आइए आपको बताते हैं स्टेनोग्राफर का और उसके बाद आपको एलडीसी का यानी कि जेएसए का बताते हैं। यहाँ पे देखें दोस्तों स्टेनोग्राफर के लिए ओनली 12th पास मांगा गया है और आपको शॉर्ट हैंड आनी चाहिए। आपको हिंदी में या फिर इंग्लिश में जिसमें भी शॉर्ट हैंड आती है आप इसका अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, और इसमें जो एज लिमिट रखा गया है वो 18 से 27 साल रखा गया है और यदि आप एस सी एस टी से आते हैं तो आपको 5 साल का छूट मिलेगा, यानी कि आप 32 ईयर्स के भी हैं तब भी आप इसका अप्लाई कर सकते हैं। और आप यदि ओबीसी कैटेगरी से आते हैं और आपका एज 30 ईयर्स है तब भी आप इसका अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, और दोस्तों अब आइए आपको बताते हैं कि जैसे के लिए यानी कि एलडीसी के लिए, जिसको एम्स में जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव Assistant कहा जाता है, जेए कहा जाता है, इसके लिए जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन रखा गया है ओनली 12th पास रखा गया है और आपको टाइपिंग आनी चाहिए, इंग्लिश में 35 या फिर हिंदी में 30 का स्पीड होना चाहिए, जो कि आपको स्किल टेस्ट देना पड़ेगा और उसमें क्वालिफाई करना पड़ेगा टाइपिंग टेस्ट। ओके, तो एलडीसी के लिए इसेंशियल क्वालिफिकेशन यही रखा गया है। इसके लिए जो एज लिमिट है वो 18 से 30 साल रखी गई है। आप यदि ओबीसी से हैं तो आपको 3 साल का छूट मिलेगा, यानी कि आप यदि 33 ईयर्स के हैं तब भी आप इसका अप्लाई कर सकते हैं। और आप यदि एस सी एस टी से आते हैं तो आपको 5 साल का छूट मिलेगा। आप यदि 35 ईयर्स के भी हैं तब भी आप इसका अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो दोस्तों ये रही इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात। और अब आइए आपको बताते हैं कि इसका एग्ज़ाम सेंटर कहाँ हो सकता है, जो सीबीटी एग्ज़ाम होगा वो कहाँ कहाँ हो सकता है। तो आइए आपको एग्ज़ाम सिटी के बारे में बता रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे देखें टेस्ट सेंटर के बारे में जो कहा गया है कि इसका जो टेस्ट सेंटर हो सकता है, यानी कि सीबीटी के लिए जो एग्जामिनेशन सिटी हो सकता है वो आपका न्यू दिल्ली, दिल्ली एनसीआर हो सकता है। और जो सेकेंड नंबर पर है मुंबई, थाने, नवी मुंबई और एमएमआर रीजन में हो सकता है। थर्ड नंबर में कहा है इसका सेंटर कोलकाता हो सकता है। फोर्थ में कहा है कि इसका सेंटर हैदराबाद होगा और फिफ्थ में कहा है कि इसका सेंटर बेंगलुरु होगा। सिक्स्थ में कहा है कि लखनऊ और सेवन्थ में कहा है नागपुर। यानी कि अप्लाई करते टाइम आप ये प्रेफरेंस दे सकते हैं कि आप कहाँ पे अपना एग्जामिनेशन सिटी चाहते हैं। आप जहाँ पे पहला दूसरा प्रेफरेंस देंगे वहाँ पे आपका सेंटर मिलने का चांस ज़्यादा रहेगा। ओके दोस्तों, ये रहा एग्जामिनेशन सिटी का बात। और अब आइए आपको बताते हैं कि अप्लाई करने के लिए कितना फ़ी देना पड़ेगा, आइए उसके बारे में बताते हैं। दोस्तों यहाँ पे देखें, यदि आप लोग जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस या फिर एक्स सर्विसमैन कैटेगरी से आते हैं तो आपको वन थाउजेंड फ़ी देना पड़ेगा। यदि आप एससी एसटी कैटेगरी से आते हैं तो आपको एट हंड्रेड फ़ी देना पड़ेगा। आप यदि दिव्यांग कैटेगरी से आते हैं तो आपको कोई फ़ी नहीं देना पड़ेगा, समझे। तो ये एप्लीकेशन फ़ी का डिटेल्स है, आप लोग सब कुछ देख लिए, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट था आपको बता दिए। और अब बात रही कि इसका सिलेबस क्या होगा और इसका अप्लाई कब से स्टार्ट होगा। तो दोस्तों जैसे ही अप्लाई स्टार्ट होगा आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप लोग एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ चेक करते रहें, एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में पब्लिश हो जाएगा, उसके बाद अप्लाई स्टार्ट हो जाएगा और जैसे ही सिलेबस अपलोड की जाएगी आपको सब कुछ डिटेल्स में बता देंगे। तो इसके रिगार्डिंग जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आगे होगी आपको बताते रहेंगे। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दें। यदि आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट्स करें, रिप्लाई देने का कोशिश करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा खासा न्यू वीडियो लेके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।